नमस्कार दर्शकों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। अमेरिका के पूर्व खुफिया अधिकारी डेविड ग्रुश ने एक सनसनीखेज खुलासा करते हुए कहा है कि अमेरिका के पास एलियन की लाश और एक यूएफओ है। उन्होंने ओवरसाइट कमेटी के सामने दावा किया कि अमेरिका दशकों से इस यूएफओ की रिवर्स इंजीनियरिंग कर रहा है। अमेरिका में यूएफओ से जुड़ी सुनवाई में पूर्व अमेरिकी खुफिया अधिकारी डेविड ग्रुश ने सनसनीखेज खुलासा किया है। उन्होंने दावा किया है कि अमेरिकी सरकार के पास एक दुर्घटनाग्रस्त यूएफओ है। अमेरिकी सरकार इसकी जानकारी इकट्ठा करने के लिए दशकों से एक रिवर्स इंजीनियरिंग प्रोग्राम है। ग्रुश अमेरिकी रक्षा विभाग में यूएपी से जुड़ी घटनाओं के जांच के प्रभारी रह चुके हैं। उन्होंने एक ओवरसाइट कमेटी के सामने एलियन लाइफ और एलियन टेक्नोलॉजी के मुद्दे पर प्रकाश डाला। ग्रुश ने दावा किया कि अमेरिकी सरकार के पास एक क्रैश एलियन स्पेसक्राफ्ट और एलियन जीव के अवशेष हैं, जो संभवतः उसका पायलट था। हालांकि इस दौरान उन्होंने साफ कर दिया कि यह उनका बयान नहीं है, बल्कि उन्होंने कई अधिकारियों से बात की और उनकी तरफ से जानकारी दी गई। उनके पास एलियन से जुड़ी कोई भी प्रत्यक्ष जानकारी नहीं है। उन्होंने कहा, मेरे पास बताने के लिए ऐसा कुछ नहीं है जो मैंने अपनी आंखों से देखा हो। ग्रुश ने कहा कि वह इससे जुड़े गवाहों की एक सूची दे सकते हैं जो कांग्रेस को यूएपी से जुड़े कार्यक्रमों के बारे में अधिक जानकारी देगा। ग्रुश ने कहा कि उन्होंने विसिलब्लोअर के रूप में इसकी सूचना इंटेलिजेंस कम्युनिटी इंस्पेक्टर जनरल वहीं इंटेलिजेंस कम्युनिटी इंस्पेक्टर जनरल ने इससे जुड़ी टिप्पणी से इनकार कर दिया है। सुनवाई में मौजूद अन्य गवाहों और प्रतिनिधियों ने भी कहा कि यूएफओ से जुड़ी जानकारी अमेरिकी सरकार ने पूरी तरह छिपा रखी है। यूएफओ जांच का सहनेतृत्व करते हुए रिपब्लिकन सांसद टिम बर्चेट ने आरोप लगाया कि सरकारी एजेंसियां निरीक्षण समिति की जांच में सहयोग नहीं कर रही हैं। पूर्व नौसेना पायलट और गवाह रयान ग्रेव्स ने कहा कि यूएफओ से जुड़ी जानकारी सामने आना बहुत ज़रूरी है। अगर यह विदेशी ड्रोन है तो राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है और अगर यह कुछ और है तो विज्ञान से जुड़ी चीज़ है। दोनों ही स्थितियों में यह अमेरिका के आसमान को उड़ान के लिए खतरनाक बनाती है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।